क्या आप physics examination में full marks a lot करना चाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है प्लीज वीडियो को skip ना करें welcome back to the channel guys आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे about one mark questions of physics class 12 board examination board examination में ये sure short questions है class 12 physics के वो भी one marker सबसे यादा mistakes होने के chances से silly mistakes होने के chances यहीं पर होते हैं विकॉस बच्चे जो हैं बड़े-बड़े answers में कुछ ना कुछ लिख देते हैं जिसकी वजह सोने अगर three marks a question है तो two marks one and a half marks मिल जाता है बट इन questions के अंदर अगर आपने वह main word नहीं लिखा है जो examiner जसकी खोच कर रहा है तो आपको वहाँ पर marks नहीं मिलता है आज की एक्वेशन शॉर्शॉर्ट कोईशन है आपके examination में 100 out of 100 आ सकते हैं या फिर अगर हम माने तो 70 out of 70 क्योंकि theory 70 की होती है तो प्लीज वीडियो को skip ना करें लास तक जरूर देखें इन questions को analyze करें कि किस तरह की questions है और answer हम कैसे देते हैं वेलकम बैक तो चानल गाइस सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चानल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया अब तक बेल नोटिफिकेशन दबाना ना भूने तक निकसे जब भी वीडियो अपलोड करें आपको जो है इस question यह question बहुत important है और यह question आते ही आते हैं चाहें कोई भी examiner exam को set करें पेपर को set करें यह question बहुत important है सो मैं एक-एक question readout नहीं करने वाली हूँ आप जो है आते हो snapshot ले सकते हैं otherwise मुझे instagram पर follow करिए वहाँ पर मैं आपको send कर सकती हूं pdf आप मुझे वहाँ पर message करिए कि आपको इसकी pdf चाहिए and मेरा instagram handle is sing creations education okay so same name है instagram पर भी आप वहाँ पर मुझे follow कर सकते हैं guys चलिए शूडू करते है question number one is which orientation a dipole placed in uniform electric field it is stable stable के अंदर कैसे orientation रखी जाती है to be guys make sure कि आप ऐसे जो डाइग्राम है वो डाइग्राम फिगर जरूर बनाए physics के अंदर अगर किसी भी थियोरम की या किसी भी particular question की या किसी भी particular का snapshot ले पाएंगे और make sure कि आप graphs जो है graph को easily cover up करें हर chapter के graph को ताकि आप जो है graph के अंदर master हो जाए और मैं एक video लाने वाली हूँ जिसके अंदर आपको सभी chapters के from 1, 2 जितने भी आपके 14, 15 chapters हैं सभी chapters के अंदर आपको जितने भी graph मिलेंगे मैं सारे graph allot करने वाली हूँ आपको आपके लिए वो काम भी easy करने वाली हूँ प्लीज बने रहिए दिखिए जैसे की fourth question है the given graph shows the variation of charge q versus potential difference v for two capacitors c1 and c2 the two capacitors have same plate separation but the plate area of c2 is double than the area of c1 okay which of the line in the graph correspond to c1 and c2 y यह आप यहापर क्या करोगे कि c जो है उसको proportional मानोगे a के और a जो है c2 के लिए बराबर है और b किसके लिए बराबर है c1 के लिए okay force is acting between यहापर guys एक चीज आप जरूर जाने कि यह जो बिलकुल एक word का answer है यही answer आपके examination में होना चाहिए तभी आपको examiner 1 mark अलॉट करेगा analyze करिए कि answers को किस तरह से यहापर लिखा हुआ है चलिए next चलते हैं यह battery वाले questions जरूर आते हैं guys trust me यह question जो आप देख रहे हो a 10 volt battery of negligible internal resistance is connected to across a 200 volt battery and a resistance of 38 ohm find the value of the current in circuit यह question 2018 के examination में आया था और उससे पहले यह question मेरे पास था okay मैं यह नहीं कहा रही paper leak वहा था वहाला paper मेरे पास था नहीं बट यह जो कुछ short short question है इसमें से कोई एक या दो questions तो आ ही जाते हैं examination में और अगर आपको एक या दो question आपके question paper के पता चल रहे हैं तो इसमें क्या बुड़ाई है ओकी तो देखी चलिए यहां पर 9th question भी देख लेते हैं यह एक variation यह ग्राफ का plot किया गया है जिसके अंदर potential difference है और तीन identical cells हैं जिनको series में connect किया गया है नेक्स्ट है conductor की length वगेरा बताई हुई है तो गाइस मैं सारे की question नहीं बोलने वाली हूं देखो cyclotron पे या तो आपको diagram के सार्थ तो theory लिखने के लिए सकते हैं theorem पूरी या फिर आपको एक marker में ऐसा question भी आ सकता है कि cyclotron जो है suitable क्यों नहीं है electron को accelerate करने के लिए why ऐसा क्यों है because cyclotron जो होता है वह suitable नहीं होगा किसी भी electron को accelerate करने लिए because उसका जो mass होता है वह बहुत कम होता है due to which इनकी जो speed होती है वह जादा हो जाती है और यह immediately speed up कर लेंगे अपने आपको step out कर जाएंगे okay so next है आपका question आप प्लीज सभी theorem अच्छे से याद करें और सभी theorem की एक जगा पर note down कर लें सबको तकि आपको आगे चलके easy हो कोई भी theorem आपको ढूननी ना पड़े ओकी और अगर आपको मेरे notes चाहिए तो please मुझे बटाइए comment section में मैं एक एक chapter की notes upload करती रहूंगी इसी तरह से note से भी अच्छी चीज क्या होती है कि अगर आपको questions मिल रहे हैं अगर आपको questions sure shot वहीं पर मिल रहे हैं तो इससे अच्छी बात I don't think so कोई हो सकती है because जब question आपको सीधी तरह से मिल रहे हैं और आपको पता है कि वह questions जरूर आने वाले हैं examination में so आपको वह questions जरूर करने चाहिए इन questions को हवा में मठ डालना यह मठ सोचना कि बाद में कर लेंगे बाद में पच्छता होगी अगर यह questions नहीं किये तो so मैं यहापर scroll down कर देती हूँ आप लोग देख लीजेगा I hope आपको यह questions समझ में आ रहे होंगे और आपको इन questions की importance भी पता चल रही होगी अगर अगर आवास clear नहीं है तो I'm sorry for that but I'm making sure कि आपको अच्छी quality education दूँ यहाँ पर अगर trust करते हैं teacher और student के बीच में trust होना चाहिए अगर trust करते हैं तो इन questions को जरूर एक बार देखे और इनको solve करने का try करें otherwise अगर किसी question का answer नहीं आता है तो उसको जरूर पढ़े एक बार यहीं से पढ़े but make sure कि आप उसको अच्छे से read down करें एक एक chapter बहुत important है physics के अंदर और उसका एक एक answer बहुत जादा important है so guys here we complete this video इस video को अगर आपने पसंद किया हो आपको लगता हो कि यह questions important है तो please comment section में बताईए बाकी अगर आप मुझे पर आपको trust है तो मैं बोलना चाहूंगी कि यह question short short question है और यह जरूर आने वाले examination में आप प्लीज इन questions को जरूर लगाए और इन questions के उपर आप बिलकुल dependent हो सकते हैं कि यह questions आपके examination में एक या दो questions जरूर आएगा इसमें से I make sure और आप जो है अपने examination में जरूर जरूर से इस questions को लगा के जाए ताकि आप जो है अपने questions में silly mistake ना करें और इन questions से क्या होगा क्योंकि आजकल जो trend है जो 2018-17 जो trend चलता आ रहा है कि 5 markers जो question होते हैं वो markers कैसे होते हैं one is one mark and the other one is two two marks के question so जो one mark होता है उसमें भी ये question repeat हो सकते हैं again repeat जो one mark वाले questions होते हैं five markers में उनमें भी ये question repeat हो सकते हैं तो आपके लिए हर तरीके से benefit है इन questions का मैं आगे भी video बनाने वाली हूं जिन video में included होगा आपका examination के लिए five markers question value based question and आपके two marks question and three marks question if you want इसी तरह की videos में biology and chemistry के लिए भी questions के साथ video बनाऊं so please comment section में जरूर बताईए अगर वीडियो पसंद आई हो तो like जरूर कर दीजिए and अगर आपको लगता है कि ये questions आपके लिए काफे जादा useful है so please I request you again कि in questions को जरूर try up कीजिए तकि आपकी जो preparation है आपके examination के लिकास time बहुत कम है तो आपकी examination के लिए जो इतना भी आपको fear है या फिर आप सोचते हो कि physics है किसी भी तरीके से important important है बट आप उसको कर नहीं पाते हो आप बोलते हो कि my physics is very weak otherwise all the three subjects I have like English हो गया physics के बाद chemistry हो गया biology हो गया फिर mathematics वो सभी जो subjects है वो मेरे बहुत अच्छी है तो इससे कोई मतलब नहीं बनता है अगर आपनी physics को नहीं किया because हर एक जो आपका subject है वो आपकी percentage को create करता है और आपकी percentage पे हर एक subject का बराबर का effect होता है अगर आपकी 90 marks आगए chemistry में आपकी 40 marks आगए physics में तो वो चीज बैलनस आउट हो और आपको help करेंगे trust me अगर उस पर trust है तो please questions को जरूर लगाए और जब आपका examination हो जाएगा चाहें वो feb में हो चाहें मार्च में हो उसके बाद आकर आप मुझे बता सकते हैं comment section में कि ये questions आए या नहीं आए I am ready for the consequences जो भी consequences होगे उसके विल्कुल ready हूँ but please give it a try अगर अगर ऐसी आयो वीडियो देखके अगर आप चले गए आपको make sure करना है कि ये वीडियो के ऊपर आप अमल भी करें वीडियो के जितने questions है उसको आप बिल्कुल practice भी करें वो सारी वीडियो के जितना भी कुछ है मैंने जितने भी lectures पढ़ाए हैं वो सब lectures आपने देखा तो comment section में आप देखते होंगे कि 360 आउट ऑफ बच्चों ने नीट के जो मॉक टेस्ट होते हैं उनके 360 आउट ऑफ बायो की बात कर रही हूं वहां पर 351-356 ऐसे score किया है तो अगर आप भी उतना score करना चाहते हैं तो प्लीज पीजिक्स के ऊपर यानिकि बोर्स के अंदर कुछ एक महीने की या दो महीने की पढ़ाई में भी आप बोर्स के अंदर बहुत अच्छा प्रिपेर कर सकते हो आप बने रही है मेरे साथ आप बस बोर्स के लिए मैं काफी ज़दा वीडियो डालने वाली हूं इसी तरह कि टिप्स और ट्रिक्स वाली तकि आपका टाइम सब्सक्राइम भी सेव जाए और आप जो है अच्छे मांक्स भी सोर सकें सो स्कोर कर सकें सो विद्धाट सेट थैंक यह सो मुच आप गूद दीव बाई